Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, कल हमने Assignment सीरीज स्टार्ट की थी, तो बहुत सारे बच्चों ने मुझे लिखा था कि सर हमारा Focus and concentration ही नहीं हो रहा है। साथ ही में उनका क्वेश्चन था कि सर Assignment स्कूल में लिखना होगा कि घर पे लिखना होगा, ऑनलाइन सबमिट करना होगा या offline सबमिट करना होगा। सब कुछ आपको पूरा इस वीडियो में मिलने वाला है। तो जिन स्टेट में Board Exam कैंसिल हो चुके हैं 10th के, उनको तो Assignment के बेस पे जाना पड़ेगा। और जहां पे अगर आप देख रहे हो कि 12th स्टैंडर्ड के पेपर पोस्टपोन्ड हुए, उनके डेफिनेटली आगे जो बहुत हाई चांसेस है कि पेपर कैंसिल होंगे, तो उनको भी Assignment ही लिखना होगा। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि आप पहले से प्रिपेयर्ड रहिए और अपना माइंडसेट उस तरीके से बनाते जाइए ताकि आप बहुत ज्यादा स्कोर कर सके। एंड जो बच्चे अभी भी Board Exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे कुछ राज्यों में, खासकर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में, वहां पे Board Exam होने वाला ही है, तो उनके लिए भी बहुत अच्छा तरीका है कि कैसे वो आंसर राइटिंग कर सके। ये बहुत अच्छा स्किल है। जितना हो सके स्टूडेंट इसको शेयर करना है, लास्ट तक देखना। जितना आप इसको मिस करेंगे उतना ही ज्यादा आपके चांसेस है कि मार्क्स कम हो सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली चीज है स्टूडेंट, मैं आपको एक चीज रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत बड़े-बड़े अपडेट्स आने वाले हैं, तो इसलिए मैं बोला आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। आज हम इस टॉपिक में क्या देखने वाले हैं। पहली चीज है कि बहुत ज्यादा बच्चे लोग कंफ्यूज हो गए कि सर Focus और कॉन्सेंट्रेट करें। मैं कोई डेफिनेशन नहीं बताने वाला आपको, मैं आपको बहुत अच्छा तरीके बताने वाला हूं कि जिससे आपको hundred one, hundred and one percent आपको हंड्रेड मार्क्स मिल जाएंगे आपके Assignment में, आपके रिजल्ट पे हंड्रेड परसेंट छप के आएगा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। फिर मैं आपको कुछ मेथड्स बता दे रहा हूं जिसमें आपको Focus and concentration आपका हो जाएगा। Assignment offline है कि ऑनलाइन है वो भी बताने वाला हूं, स्कूल में कंप्लीट करना है कि घर में कंप्लीट करना है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और जिन लोगों ने मेरा पहला वाला वीडियो नहीं देखा Assignment का, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, प्लस वही लिंक आपको एंड ऑफ दिस वीडियो में भी मिलने वाली, तो प्लीज उसको भी देख लेना। अब हम देखते हैं स्टूडेंट्स की Focus और concentration में क्या फर्क हो रहा है। बहुत लोग बोल रहे हैं कि सर मेरा Focus नहीं हो पा रहा है, कुछ लोग बोल रहे हैं मेरा concentration नहीं हो पा रहा है। मैं आपको बताता हूं, मैं एक एग्जांपल देता हूं स्टूडेंट। मान लीजिए आपने किसी बर्थडे पार्टी में आप गए और आपने एक केक देखा और उस केक के ऊपर एक स्ट्रॉबेरी देखा, तो आपके मन में एक इच्छा है कि यार ये स्ट्रॉबेरी तो मुझे चाहिए, और आप इसको लेने के लिए आगे बढ़ने लगे। मतलब हुआ क्या, आपने एक स्ट्रॉबेरी के ऊपर अपना Focus रखा कि हाँ ये चीज मुझे अचीव करनी है, और आधे रास्ते में आपने देखा कि स्ट्रॉबेरी के जगह पे एक डोनट भी बगल में रखा है, तो आप सोचोगे कि यार मैं डोनट लूं कि स्ट्रॉबेरी लूं। मान लीजिए आपको एक ही चीज लेना है। सो अब हो क्या रहा था, आप जाते स्ट्रॉबेरी के लिए, लेकिन आपका ध्यान भटक गया जो डोनट के लिए। यहीं पे प्रॉब्लम होता है कि बहुत लोग बोल रहे हैं कि सर पढ़ाई नहीं हो पा रही है, न्यूज इतने सारे आ रहे हैं कि हमको समझ में नहीं आ रहा। मैं आपको बताता हूँ हो क्या रहा है। तो यहाँ पे स्टूडेंट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है आपका Focus चेंज हो रहा है, ना कि आपका concentration. तो जब कभी भी आप पढ़ने बैठ रहे हो या आप Assignment लिख रहे हो या प्रोजेक्ट लिख रहे हो या Board Exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आपका Focus फिक्स रखिए कि मुझे आज दिन में इतना चीज करना है। तो what is focus? Focus is nothing but your goal. And concentration क्या होता है? Concentration is a state of mind to work and achieve goal. मतलब आपने Focus किया कि आज मुझे दो चैप्टर पढ़ने हैं या दो Assignment लिख के देने ही हैं, और उसके बाद आपका जो माइंड बनता है कि हाँ चलो लिखना है दो, और जो उसको कंटिन्यू रखता है उसको आप concentration बोलते हो। सो, इसको कैसे अचीव किया जाए, हंड्रेड परसेंट इसको हम कैसे अचीव करें? तो सबसे पहली चीज है कि अपना दिन का गोल आप बनाओ, स्टडी का गोल, Assignment का गोल, जो भी आपको मिल रहा है आप उसको बनाइए। स्टूडेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग को लगेगा ये सारी चीज़ें हमको पता है, लेकिन देख लेना इस यही वो होगा फैक्टर कि जिसमें आपके मार्क्स जो 80 70 मिलेंगे और किसी को 100 मिलेंगे, वो यही फैक्टर से। अपना दिन का आप गोल बना लीजिए एंड उसको डिवाइड कीजिए। मैं एक चीज़ बहुत क्लियर बोल रहा हूँ, आपको Assignment जो मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, तो ये मत सोचना कि एक ही दिन बैठ के लिख लेंगे या एक ही साथ सब लिखेंगे, नहीं, आपको डिवाइड करना है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या है। मान लीजिए आपको एक Assignment मिला जो चैप्टर नंबर वन के ऊपर है, आपने बोला मैं चैप्टर नंबर वन पे तीन Assignment दे दिया गया है। सो, आपको करना क्या है, आपको एक साथ तीनों नहीं लिखना है स्टूडेंट्स। दिन में डिसाइड कर लिया कि दस Assignment दिया है और हर एक Assignment में सब पार्ट्स है, तो आप सोचिए मेरे पास 20 दिन है, मतलब मेरे को दो दिन में एक Assignment कंप्लीट करना है। सो आप टारगेट कर लीजिए कि हाँ दो दिन में एक चैप्टर का मैं कंप्लीट करूंगा। उसके बाद आप उसको टास्क में डिवाइड कीजिए। तो होगा क्या, अब हो गया मैंने डिवाइड किया task one, task two, task three, and उसके पहले जो मैंने डायमंड बनाया वो है आपका concentration. आप बोलोगे कि सर concentration ऐसे कैसे, मैं बताता हूँ स्टूडेंट, बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। सो, अगर मेरे को मालूम था कि मुझे Assignment लिखने का है एक चैप्टर का जो बारह से पंद्रह पेज का होगा, तो मैं एक ही साथ पंद्रह पेज लिखूंगा तो स्टार्ट में मेरी हैंडराइटिंग अच्छी होगी, बाद में खराब होगी, लास्ट में मैं एंड करते जाऊंगा। तो होगा क्या, आपको स्टार्ट में कुछ मार्क्स मिलेंगे और पीछे के कारण आपके मार्क्स उड़ जाएंगे। आपको करना क्या है कि आप डिसाइड कर लीजिए चार से पांच जो जैसे दो तीन क्वेश्चन दिए रहेंगे उसको मैं फर्स्ट जो टास्क आपने रखा उसमें कंप्लीट करूंगा। तो आपने दो घंटे में उसको कंप्लीट किया, उसके बाद सीधा आप ब्रेक ले लीजिए, फिर दोपहर को कीजिए। ओके, आप समझे, मॉर्निंग का किया, दोपहर का किया और रात का, मतलब बीच में आपको ऐसा प्रेशर नहीं आ रहा कि आप एक साथ छह से सात घंटा बैठ रहे हैं, नहीं, आप दो घंटा सुबह किया, फिर आप अपना दिन एंजॉय कीजिए, फिर दोपहर को आराम से दो घंटा बैठ लीजिए, फिर एंजॉय कीजिए, फिर रात को दो घंटा। सो, इस तरीके से होगा क्या कि आपका जो लिखने का तरीका एंड जो प्रेजेंटेशन रहेगा वो ऐसा नहीं लगेगा कि आप बोर होके लिख रहे हो, आपने बहुत अच्छे से लिखोगे। और यही वो फैक्टर रहेगा कि किसी बच्चे को 95 मिल रहा है और आपको 100 मिल जाएगा। अब ये जो डायमंड वाला पार्ट है यहाँ पे भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, ये है क्या मैं बता रहा हूं। देखिए डायमंड वाला पार्ट क्या होता है कि आपका स्टेट ऑफ माइंड, मतलब मुझे ये दो पेज लिखना है लेकिन आपका दिमाग आप चलते रहते हो, और फिर कभी कभी कुछ लोग बोलते हैं ना कि सर मैं नोटिफिकेशन देखा मैं तुरंत आ गया। ओके, this is good कि आपको कम से कम न्यूज, लेकिन कुछ लोगों के मन में आता है कि हर दस दस मिनट में वो चेक करते रहते हैं कि कोई नया अपडेट तो नहीं आया, कोई नया अपडेट तो Board Exam से रिलेटेड नहीं आया। तो इसमें हो क्या रहा है कि आपको मालूम है कि कोई अपडेट आएगा भी तो वो पूरा दिन भर तो रहने वाला है, लेकिन फिर भी आपका माइंड वैसा हो गया। तो आपको करना क्या है, जब आप टास्क के लिए बैठ रहे हो तो आप उसके पहले जो भी आपका मोबाइल, टीवी, जो चीज आपको देखनी है ना उसको पहले चेक कर लीजिए, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट मैसेजेस है सारे आपने जवाब दे दिया। अब आपको मालूम है कि अगर किसी ने मुझे मैसेज भी किया और मैं दो घंटे के बाद भी उसको रिप्लाई दूंगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप अपना मोबाइल और जो टीवी है उससे आप दूर हो जाइए एंड फिर अपना Assignment लिखिए। तो आपके मन में ये टेंशन नहीं रहेगा कि यार मैं एक बार मोबाइल तो देख लूँ, क्योंकि आपको मालूम मैंने सबको रिप्लाई दे दिया, अब जिसका आया वो आराम से वेट कर सकता है कि इतना दो घंटा तो सबको मालूम है कि डिले होता ही है। तो यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस तरीके से आप कॉन्सेंट्रेट अपना अचीव कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि आपका आपका Assignment offline रहेगा कि ऑनलाइन रहेगा, स्कूल में करना है कि उसको घर पे करना है। तो स्टूडेंट देखिए, Assignment देने का जो सिस्टम रहेगा ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट के ऊपर रहेगा, स्कूल के ऊपर भी होगा। कहीं पे किसी रीजन में अगर कोविड केसेस बहुत कम है तो वहां पे शायद आपको offline भी दिया जा सकता है, कहीं पे ज्यादा है तो वहां पे online. It depends on school to school, district to district के ऊपर रहेगा। Assignment घर पे लिखना है कि आपको वापस स्कूल में ही लिख के लाना है कि कोई कॉपी ना करे या कहीं से आप नेट से उसको नहीं करते, ये सभी चीज जो है ये स्कूल आपको डिसाइड करके देगा। लेकिन मेजॉरिटी केसेस में ऐसा है कि ये offline रहे, सॉरी ऑनलाइन रहेगा एंड दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है उसको घर से लिखना रहेगा। मेजॉरिटी केसेस में यही आने वाला है, बट डिपेंड्स आपका स्कूल किस तरीके से करता है, वो चीज बहुत मैटर करेगा। एंड स्टूडेंट्स प्लीज प्लेलिस्ट पे जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स आने वाले हैं एंड अभी मैं Board Exam के ऊपर भी बहुत सारे अपडेट्स देने वाला हूँ। और अगर आपने Assignment वाला वीडियो नहीं देखा प्लीज देख लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।